नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RANKERS GURUKUL यूट्यूब चैनल पर। मैं राधिका गुप्ता और जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि लगातार आपके रेलवे की तरफ से कुछ ना कुछ नोटिफिकेशन जारी किया जा रहा है। आज भी आपका टेक्नीशियन की भर्ती पर फाइनल Official Notification को जारी कर दिया गया है। मतलब कुछ चीज़ें तो ऐसा होता है कि समय पर अगर आ जाएं, जैसे एसएससी के द्वारा है, तो काफ़ी कुछ सुधार यहाँ पर देखा जा सकता है। फिलहाल अगर बात करें, आपने नोटिफिकेशन जो है वो टेक्नीशियन की भर्ती के लिए ऑफिशियली जारी कर दिया गया है, जिसके अंदर कुछ बेसिक चीज़ें रहेंगी, जो क्या बदलाव हुए क्या कुछ है वो आज की वीडियो में हम लोग यहाँ पर जानेंगे। देखिए, सबसे पहले इन्होंने जो यहाँ पर तारीख बताई थी उस तारीख के अनुसार ही इन्होंने काम किया है। मतलब इनका ये कहना है कि आपकी जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आप लोगों के 9 मार्च से शुरू हो जाएंगे और इसी के साथ अंतिम तारीख इन्होंने दी है फॉर्म भरने की 8 अप्रैल की। इन्होंने कहा था, जो इन्होंने कैलेंडर जारी किया था कि देखिए रेलवे के द्वारा आपका टेक्नीशियन का नोटिफिकेशन फरवरी महीने में आ जाएगा, तो फरवरी का महीना चल रहा है और आपका नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, ये आप देख सकते हैं। और इसी के साथ उन्होंने फॉर्म फिलिंग की तारीख बताई थी मार्च की, तो भाई मार्च में यानी कि 9 मार्च को आप लोगों का जो फॉर्म है वो ऑनलाइन आवेदन आपका शुरू हो जाएगा और कब तक रहेगा, वो रहेगा आपके 8 अप्रैल 2024 तक। तो इन्होंने साफ सीधे शब्दों में पहले तारीख क्लियर करी है और इसके बाद बताया है कि देखिए ये जो टेक्नीशियन की भर्ती है ना, वो इस बार दो अलग-अलग ग्रेड पे इन्होंने दी है, एक टेक्नीशियन ग्रेड 1 सिग्नल की और दूसरी टेक्नीशियन ग्रेड 3 यहाँ पर आपका लिखा हुआ है, जिसमें पे लेवल जो रहेगा वो पहले वाले में फिफ्थ पे लेवल है और दूसरे वाले में सेकंड पे लेवल की जॉब ही आपकी रहने वाली है। अलग-अलग जो इसका डिटेल नोटिफिकेशन है उसमें आपको एक-एक चीज़ मिल जाएगी कि किस योग्यता पर आप यहाँ पर इसको भर सकते हैं। तो दो प्रकार की Post निकाली है, जिसमें इनिशियल पे अगर बात करें टेक्नीशियल आपका जो पे है ग्रेड 1 के लिए वो रहेगा 29,200 और ग्रेड 3 की 19,900 की जो इनिशियल पे बेसिक पे आपकी रहने वाली है। फिर मेडिकल स्टैंडर्ड में टेक्नीशियन ग्रेड 1 में इन्होंने बी वन मांगा है और दूसरे वाले के लिए उन्होंने कहा है कि देखिए ऑफिशियल सीईएन जो आपका एम्प्लॉयमेंट नोटिस है वो जैसे ही जारी किया जाएगा उसके तहत आप अपने मेडिकल स्टैंडर्ड्स को अलग-अलग Post में देख सकते हैं। तो जैसे ही फुल, फुल आपका एक ऑफिशियली जैसे हम कहेंगे डिटेल नोटिफिकेशन जारी होगा उससे आप अपना मिलान कर सकते हैं। आयु की बात करें कि एज में रिलैक्सेशन दिया है कि नहीं दिया है, तो इतना कुछ होने के बाद उन्होंने अपने आप से एज में रिलैक्सेशन आपको यहाँ पर दिया है। 18 से लेकर 36 साल तक आप अपने इस फॉर्म को भर सकते हैं, जैसा इन्होंने ग्रेड 1 का बताया, और ग्रेड 3 में 18 से लेकर 33 साल तक। तो एज भी इन्होंने रिलैक्सेशन के बाद ही आपको दी है। अगला वैकेंसीज बताएं तो देखिए 1100 Vacancy यहाँ निकाली है ग्रेड 1 की और 7900 पद निकाले हैं ग्रेड 3 के। तो कुल मिला के बात करी जाए आपकी टोटल वैकेंसीज 9000 आई हैं। एएलपी में 5000 थी, यहाँ पर आपकी 9000 वैकेंसीज जो है वो निकाली गई हैं। इसी के साथ इन्होंने साफ सीधे शब्दों में बहुत सारी बातें यहाँ बताई हैं कि भैया एज रिलैक्सेशन की अगर बात करी जाए तो this includes a relaxation of 3 years, 3 साल का हर एक कैटेगरी में आप जब अपना वन टाइम प्रॉपर रजिस्ट्रेशन करेंगे तो उसमें आप लोगों का एक बार के लिए आयु में छूट यहाँ पर दी गई है। इसी के साथ आप अगर बात करते हैं डिटेल्ड की तो वो भी आपका पब्लिश हो जाएगा, जैसा इन्होंने कहा है कब होगा, तो 9 मार्च को सारे आरआरबी पे 9 मार्च को आप लोगों का जो Official Notification है वो जारी कर दिया जाएगा और उसी दिन से तुम्हारी फॉर्म फिलिंग भी शुरू हो जाएगी कि आप अपना आवेदन करना शुरू कर सकते हैं। फिर इन्होंने एक बात कही कि भैया एज की बात करें तो 1 जुलाई 2024 से लिया है और उसी आधार पे अपना जो रिलैक्सेशन है उसको यहाँ इन्होंने मेंशन किया। तो पहले ही रिलैक्सेशन करके दिया है। तारीख कब की आप देखेंगे एज को काउंट करने के लिए 1 जुलाई 2024 की, तब तक आपकी आयु 18 और 36 के बीच में होनी चाहिए या 18 से 33 के बीच में होनी चाहिए, ठीक है। अगली बात करें, फिर इन्होंने एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के लिए बात करी है कि अलग-अलग जो है वो आपके Post में मेंशन हो जाएंगी कि आप अपने किस योग्यता के आधार पे अपने ग्रेड 1 या ग्रेड 3 के लिए अपने फॉर्म को भर सकते हैं। तो इन्होंने ये चीज़ बताई है। फिर इन्होंने कहा है कि उनके पास जो Eligibility कंडीशंस हैं ये यहाँ होनी चाहिए और साथ में जो अपने रिजल्ट का वेट कर रहे हैं, जिनका लग रहा है कि भाई अभी आपका रिजल्ट आने वाला है, इस साल आ सकता है, तो वो फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते। जिनका कंप्लीट हो गई है, जिनकी भी डिग्री आपके हाथ में आ चुकी है, वही अपने फॉर्म को भर सकते हैं। तो जिनका रिजल्ट नहीं आया है उनके लिए इन्होंने मना कर दिया है कि आप अपने फॉर्म को नहीं भर सकते, ठीक है। इन्होंने कहा है candidates waiting for the result of prescribed educational qualification, अगर उस योग्यता के आधार पे आपके पास सर्टिफिकेट, डिग्री, मार्कशीट नहीं है तो दे शुड नॉट अप्लाई, इसको भी ध्यान रखना। और क्योंकि टेक्नीशियन की Post है तो मेडिकल स्टैंडर्ड्स बहुत इंपॉर्टेंट है। आई की जांच, अपनी आंखों की जांच पहले ही करा कर रखो और जैसे ही 9 मार्च को आपका सूचना जारी होगी उस आधार पर दोबारा से आप लोगों को जो भी इन्होंने मेंशन किया होगा उस पर बात कर ली जाएगी, ठीक है। इसके बाद रिजर्वेशन की बात करें, सूटेबिलिटी पीडब्ल्यूडी के लिए, वो सब आपका मेंशन कर दिया जाएगा डिटेल में। अब एग्जामिनेशन जो रहेगा वो आपका सीबीटी बेस रहेगा। इसके साथ साथ जो फीस इन्होंने बताई है वो हर एक कैंडिडेट के लिए पाँच सौ रुपये लगभग रहती है, एएलपी में भरी, इसमें भी भरी, लेकिन इसके बाद पाँच सौ में से ना बाकी का चार सौ रुपये आपका रिफंड जो है वो प्रोसेस आपका आगे हो जाता है कि चार सौ रुपये आपका वापस आ जाएगा। फिर उसके बाद जो S C, S T, ex serviceman, P W D, female, transgender, minor जो माइनॉरिटी है या ईडब्ल्यूएस में आते हैं, उन सभी के लिए फीस जो है वो ढाई सौ रुपये है और ये ढाई सौ रुपये की फीस आपकी डिडक्ट हो जाएगी बाद में, आप अगर सीबीटी अपना दे देते हैं तो। तो इस आधार पे इन्होंने फीस बताई है। कह रहे हैं only the candidate who attend CBT will get a refund. जैसा कि आपको पता है अगर आप अटेंड करेंगे तो ही आपके पास पैसा जो है वो वापस दिया जाएगा। तो अपना बैंक का खाता कौन सा देना है इस बात का भी ध्यान रखना, क्योंकि जब फॉर्म भरोगे तो उसमें ये सारी गलतियां बहुत ज़्यादा छोटी छोटी देखी जाती हैं। इसके बाद अगर बात करी जाए तो भैया वैकेंसी का पूरा चार्ट टेबल जो है वो सब चीज़ें आप लोगों की फर्दर जैसे जैसे ये अपना डिटेल नोटिफिकेशन जारी करेंगे हर एक ऑफिशियल वेबसाइट पर वहां पर आपको मिल जाएगा। तो फिलहाल के लिए कुछ इन इंपॉर्टेंट बातों पर ध्यान रखना कि आप लोगों की 9 मार्च की जो तारीख इन्होंने निश्चित करी है, इस तारीख पर आप लोगों को डेफिनेटली अपना डिटेल्ड नोटिफिकेशन यहाँ पर मिलने वाला है। तो आप सभी अभी अपनी तैयारी में जुट जाओ। एग्जाम की डेट जो है वो भी लगभग तुम्हारी जुलाई अगस्त तक ही रहने वाली है।
एज पर दी कैलेंडर। अगर एसएससी के अकॉर्डिंग रेलवे भी अपने कैलेंडर पर रहा और प्रॉपर टाइम टू टाइम आपकी भर्तियां देने लगे तो भाई इससे ज़्यादा सुनहरा मौका जो पिछले पाँच साल से इंतजार में थे उन सभी के लिए कुछ और नहीं हो सकता। बाकी जो भी आप लोगों के लिए फर्दर इन्फॉर्मेशन रहेगी उसको बता दिया जाएगा। बाकी जितनी भी आपकी रेगुलर क्लासेस हैं उसमें आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। मैं आप लोगों की पूरी साइंस जो है वो करा रही हूँ रोज़ सुबह ग्यारह बजे, ज़रूर से जुड़ो और अपने साथ सभी इन्फॉर्मेशन को पाने के लिए RANKERS GURUKUL यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलेंगे आप लोगों से कल सुबह ग्यारह बजे। Thank you so much.